नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग GATE प्रिपरेशन के बारे में बात करेंगे। देखिए, GATE प्रिपरेशन से लेकर के इस चैनल पे ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो हैं, फिर भी आ, मेरे से कोई भी नया स्टूडेंट मिलते हैं तो वो लोग ज़रूर पूछते हैं कि सर GATE की तैयारी कैसे करनी है, क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। इसके अलावा बहुत सारे कमेंट्स भी कंटिन्यूसली आते रहते हैं कि GATE का प्रिपरेशन कैसे करना है। तो इसलिए आज की इस वीडियो में हम लोग पूरा डिटेल में समझेंगे कि अगर आप Self Study से GATE का प्रिपरेशन करते हैं तो कैसे करना है, क्या स्ट्रेटजी होना चाहिए। और ये इस वीडियो में हम GATE से रिलेटेड सारे एस्पेक्ट्स को कवर करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट वीडियो स्टार्ट करने के पहले मैं एक चीज़ आपको क्लियर कर दूं कि देखिए, GATE जो एग्जाम है ना, उसको Self Study से आप बहुत अच्छा रैंक ला सकते हैं, ये आप पहले विश्वास कर लीजिए। और ये मैं सिर्फ इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि मैंने Self Study से AIR 1 लाया था, इसलिए क्योंकि आ, मैंने देखा है कि थ्रू आउट द ईयर्स मेरे बहुत सारे जूनियर्स को देखा है और सीनियर्स को भी देखा है जिन्होंने Self Study से बहुत अच्छा रैंक लाया, अंडर 50 रैंक आया है। तो GATE के एग्जाम में Self Study से अंडर 50 रैंक डेफिनेटली आ सकता है, ये आप विश्वास कर लीजिए और इस विश्वास के आधार पर GATE की तैयारी कीजिए। अब तैयारी कैसे करना है इसके बारे में बात करते हैं। तो इसके बारे में हम लोग दो तरह के स्टूडेंट्स को लेते हैं। एक तो जो कॉलेज में है, अभी सेकेंड ईयर में है, थर्ड ईयर में है, उन लोग वो लोग कैसे करेंगे, और फिर दूसरे टाइप के स्टूडेंट हैं जो कि फोर्थ ईयर में है या फिर जो पास आउट हो चुके हैं वो लोग कैसे करेंगे। तो दोनों ही तरह के स्टूडेंट्स के लिए के बारे में बात करेंगे। और आज के इस वीडियो को जनरल इंजीनियरिंग के लिए बनाएंगे, मतलब किसी भी इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं आप, हर एक ब्रांच के स्टूडेंट्स के लिए GATE की तैयारी कैसे करना है उसको बहुत अच्छे से समझ लेंगे, सारे पॉइंट को समझ लेंगे। तो Self Study से GATE का जो प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए वीडियो बहुत काम का होगा। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, ठीक है। देखिए, पहले हम बात कर, कर रहे हैं जो कि सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर में जो स्टूडेंट उनको कैसे कर, तैयारी करना है। देखिए, सबसे पहले क्या कीजिए, आप GATE का सिलेबस डाउनलोड कर लीजिए, GATE की वेबसाइट से मिल जाएगा। और फिर आप जिस सेमेस्टर में हो उस सेमेस्टर के जो सब्जेक्ट्स हैं और GATE के सिलेबस में जो सब्जेक्ट्स हैं वो देख लीजिए कि आपके सेमेस्टर के कौन-कौन सा सब्जेक्ट GATE के सिलेबस में मैच हो रहे हैं, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए कि आपके सेमेस्टर में 5 कोर्सेज हैं और उसमें से 3 कोर्स जो है वो GATE के सिलेबस में है, तो वो 3 कोर्स को आपको उसी सेमेस्टर में प्रिपेयर कर लेना है। तो कैसे प्रिपेयर करना है, आप अपने क्लास में जाते हैं तो क्लास में जाने के साथ साथ नोट्स तो बनाते ही है, तो नोट्स बनाइए और नोट्स बनाने के बाद ना हर एक लेक्चर के बाद आप 5-6 पेज छोड़ दीजिए, फिर नेक्स्ट लेक्चर देखिए और फिर आप उस रिलेटेड उस सब्जेक्ट से रिलेटेड आप जो भी स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक है वो टेक्स्ट बुक भी पढ़ते रहिए। और कुछ कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो कि हो सकता है आपका कॉलेज में प्रोफेसर अच्छे नहीं हैं और टेक्स्ट बुक से भी अच्छे से समझ में नहीं आता है, कुछ टॉपिक्स डिफिकल्ट होता है, तो उसको आप एन पी टी एल के वीडियो से देख लीजिए। तो एन पी टी एल का वीडियो भी ना एज ए क्लासरूम की तरह, लेक्चर की तरह देखना है, तो मतलब नोट्स बनाते हुए। तो इसलिए मैं बोला कि आप जो नोट्स बना रहे हैं उसमें आप हर एक लेक्चर के बाद कुछ पेजेस छोड़ दीजिए। इसलिए पेजेस छोड़ना है ताकि उस वो अगर टॉपिक अच्छे से वहाँ पे क्लियर नहीं हुआ तो जो ब्लैंक पेजेस है उसमें आप एनपीटीएल से या फिर दूसरे रिसोर्सेज से, यूट्यूब से, कहीं से भी आप जो पढ़ के आप उसमें नोट इट डाउन कर लीजिए। तो आपको 20 नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं होगा, एक ही नोटबुक आपका फाइनल रेफरेंस हो जाएगा। फिर बाद में आपको YouTube video, NPTEL video, text book पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी, वही नोट से आप बार बार रिवाइज कर पाओगे। एक ही जगह से आपको बार बार रिवाइज करना है, तो ऐसे कर लीजिए, ठीक है। अब ऐसे करते करते जब आपके सेमेस्टर में 20-25 लेक्चर हो जाएंगे तब तक आपके सब्जेक्ट की अंडरस्टैंडिंग अच्छी डेवलप हो जाएगी। उसके बाद आपको क्या करना है, previous year पेपर करना है। देखिए, GATE का प्रिपरेशन करना सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है कि previous year पेपर सॉल्व करना। previous year पेपर ही आपका रियल गाइड है। तो उसमें क्या करना है, जब आप previous year पेपर सॉल्व करेंगे उस सब्जेक्ट का तो आपको आइडिया लग जाएगा कि इस सब्जेक्ट के कौन-कौन से कंसेप्ट पे GATE में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन-कौन सा फार्मूला इंपॉर्टेंट है। तो फिर उसमें आप फिर नोट्स में ना आप मार्किंग कर पाओगे कि अच्छा ये सब कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है, ये कंसेप्ट तो GATE के में क्वेश्चन ही नहीं पूछे जाते हैं, तो आप उस नोट्स में उसको क्रॉस कर दीजिए। और आप देखेंगे कुछ कंसेप्ट ऐसे हैं जिसमें GATE में क्वेश्चन पूछे जाते हैं बट आपके सेमेस्टर में नहीं पढ़ाया गया, तो जो आप ब्लैंक पेजेज है या नोट्स में आ, आ, बाद में आप उसको ऐड कर लीजिए। तो इस तरह से आपका वो सब्जेक्ट पूरा हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप नेक्स्ट सेमेस्टर में भी कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे ये तरीका करते करते ना आपको सेमेस्टर का भी एग्जाम अच्छा हो रहा है क्योंकि कंसेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो रहा है और साथ में आपका GATE की भी तैयारी हो रही है। अब दूसरे तरह के स्टूडेंट्स की बात कर रहे हैं जिन्होंने फोर्थ ईयर में कंप्लीट होने जा रहा है और जो पास आउट हो चुके हैं, वो लोग कैसे करेंगे। तो वो लोग को तो ऑलरेडी एक बार GATE exam दे चुके हैं, उनको थोड़ा बहुत सिलेबस का तो आइडिया है ही, तो उनको ऑलरेडी पता होगा कि क्या टॉपिक उनका दिक्कत है, क्या नहीं दिक्कत है। और या फिर अगर स्क्रैच से भी तैयारी कर रहे हैं तो उनको भी पहले सिलेबस से ही करना है, सिलेबस देख करके और फिर तैयारी करना। अब यहाँ पर तैयारी करने के लिए ना बढ़िया चीज़ है टेक्स्ट बुक और एन पी टी एल वीडियो, मैंने भी उसी से तैयारी किया था। इसमें दिक्कत एक ही है कि एन पी टी एल का वीडियो और टेक्स्ट बुक पूरा GATE के अनुसार तो है नहीं, उसमें और भी बहुत सारी चीज़ें होते हैं जो GATE के सिलेबस में है नहीं। इसलिए अगर आप एक बार पढ़ोगे और फिर previous year पेपर सॉल्व करोगे तब आपको आइडिया लग पाएगा कि क्या क्या कंसेप्ट इंपॉर्टेंट था GATE के लिए और कौन सा नहीं था। तो फिर आप जो नहीं था उसको तो छोड़ दोगे, बाकी को रिवाइज करोगे। लेकिन अगर मान लीजिए आपको कोई ऐसा सीनियर मिल जाए जो कि बिफोर हैंड बता दे कि कौन-कौन सा कंसेप्ट, कौन-कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है, कौन-कौन सा एन पी टी एल का लेक्चर इंपॉर्टेंट है, तो फिर आपके लिए काम बहुत आसान हो जाएगा। आपको दो राउंड में ना करने को करना पड़ेगा, एक ही राउंड में ये कर पाओगे। और इसलिए मैंने Chemical Engineering में ऑलमोस्ट सारे ही सब्जेक्ट के लिए क्लियरली बता रखा है कि कौन सा सब्जेक्ट कहाँ से पढ़ना है, कौन सा टेक्स्ट बुक से पढ़ना है, कौन-कौन सा चैप्टर पढ़ना है, कौन-कौन सा पेज पढ़ना है, ये भी मैंने बता रखा है। एन पी टी एल।
का वीडियो देखने हैं तो कौन-कौन से वीडियो देखने हैं, कौन-कौन से वीडियो देखने का ज़रूरत नहीं, ये बहुत क्लियरली बता रखा है अपने चैनल पे। उसी तरह आप जिस भी ब्रांच में अपने सीनियर को पकड़िए जिन्होंने Self Study से किया है और उनसे एक आइडिया ले लीजिए बिफोर हैंड, तो ये आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, आपको दो राउंड में नहीं करना पड़ेगा। अदरवाइज मैं जब तैयारी किया था तो मुझे कोई थोड़ी ना बताया था कि आपको कहाँ से पढ़ना है, मैं तो दो राउंड में किया था। फर्स्ट राउंड पढ़ लिया खुद से, फिर जब क्वेश्चन सॉल्व करने लगा तो पता चल गया कि अच्छा अच्छा ये कॉन्सेप्ट आता है, तो पता चल गया कि जो यही यही चीज़ इंपॉर्टेंट है, बाकी जो एक्स्ट्रा पढ़ा उसको छोड़िए। तो इस तरह से भी आप कर सकते हैं, बट अगर आपके पास टाइम नहीं है तो एक सीनियर की मदद हो जाए तो ये बहुत अच्छा हो जाएगा। दूसरी बात कि अगर आप Self Study कर रहे हैं ना तो भी आप एक थोड़ा ग्रुप में पढ़ेंगे तो अच्छा रहेगा। ग्रुप में मतलब आप पढ़ाई अकेले ही कीजिए, बट एक कोई फ्रेंड्स के, एक दो फ्रेंड के कांटेक्ट में रहिए जो कि GATE की तैयारी कर रहे हैं। तो इससे क्या होगा ना कि अगर कोई कंसेप्ट फंस जा रहा है जो कि आपको क्लियर नहीं हो रहा है तो आप उस फ्रेंड से डिस्कस कर सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है GATE की तैयारी में या कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी में कि अगर आपका एक माहौल बन जाए, एक इन्वायरमेंट क्रिएट हो जाए तो बहुत अच्छा रहता है। तो इसलिए आप भी आजकल तो सब कुछ ऑनलाइन का ज़माना है, आप घर पर अकेले भी तैयारी कर रहे हैं तो भी अपने कुछ फ्रेंड्स के कांटेक्ट में रहिए जो कि GATE की तैयारी कर रहे हैं और उनसे आप लोग डिस्कस करते रहिए। कोई कंसेप्ट फंस रहा है, कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि क्लियर नहीं हो रहा है, तो आपस में डिस्कशन करने से भी बहुत अच्छे से क्लियर हो जाता है। तो इस तरह से आप सब्जेक्ट को पढ़ लिए। अब क्वेश्चन का प्रैक्टिस कैसे करना है इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। क्वेश्चन को प्रैक्टिस करने के लिए ना सबसे अच्छा तरीका है, और बल्कि यही एक तरीका करना है, previous year paper solve करना है। और previous year paper solve करना है वो कब से कब तक, वो डिपेंड करता है कि आपके पास टाइम कितना है। आपके पास टाइम सफिशेंट है तो आप 1990 से लेकर 2022 तक के सारे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव जो भी जैसा आया सारे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। टाइम कम है तो आप 2000 से स्टार्ट कीजिए, उससे भी कम टाइम है तो 2005 से स्टार्ट कीजिए, ऐसे डिपेंडिंग ऑन कि आपके पास कितना टाइम है। आप 2000 से भी स्टार्ट करोगे तो भी अंडर 50 रैंक आ सकता है, 1990 से स्टार्ट करोगे तो ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है आने का। और ये previous year paper को ही 2-3 बार कीजिए, मतलब आप क्या फर्स्ट राउंड करो, करोगे ना तो आपके सारे क्वेश्चन तो सॉल्व होंगे नहीं, आपको बहुत सारे सॉल्यूशन देखने पड़ेंगे। जब और सेकेंड राउंड जब आप करोगे तो सेकेंड राउंड में आपको खुद से होने लगेंगे। थर्ड राउंड तक आते आते आपको सॉल्यूशन बिल्कुल देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप सबको सारे क्वेश्चन खुद से सॉल्व कर पाओगे। तो ये एक तरीका है। अब इसमें एक चीज़ मैं बोलूँगा कि previous year paper solve करने के लिए ना आप अगर हार्ड टेक्स्ट हार्ड बुक रखिए ना, मतलब ऑनलाइन भी previous year paper होते हैं, बट अगर आपके पास एक प्रिंटेड बुक टाइप का हो जिसमें previous year paper रहते हैं, बहुत सारे Coaching वाले भी प्रोवाइड कराते हैं, बहुत सारे पब्लिकेशन प्रोवाइड करते हैं, तो उसमें एक सुविधा ये हो जाती है कि आप वो previous year paper में आप मार्किंग कर सकते हो कि हाँ ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको रिवाइज करना है, या फिर सॉल्यूशन में भी आप कुछ लिख सकते हो कि अच्छा ये सॉल्यूशन में यहाँ गलती है, ऐसे करना चाहिए। तो वो एक सुविधा रहेगी। आप आप वेबसाइट से भी कीजिए ज़रूर, लेकिन ये एक हार्ड कॉपी रहना चाहिए, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट यही चीज़ है प्रीवियस ईयर पेपर, तो ये आपके पास रहना चाहिए एक अच्छा बुक की तरह, ठीक है। तो उसको कीजिए। अब प्रीवियस ईयर पेपर करते समय भी ना बहुत सारे कंसेप्ट नए समझ में आएंगे सॉल्यूशन देखने के बाद, तो वो आप अपने नोट्स बुक में ही लिख लीजिए, ताकि फाइनल जब आप रिवीजन करेंगे ना तो आपको नोट्स के अलावा और कुछ कहीं कुछ देखना ही नहीं है। तो आपका नोट्स कंटिन्यूसली रिवाइज होते रहना चाहिए नोट्स में। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि हर एक बार नोट्स जो बना रहे हैं तो नोट्स के बाद तो चार पाँच पेज छोड़ते जाइए, छः सात पेज भी छोड़ते जाइए, ताकि जो उस जो कंसेप्ट आप कहीं लिख रखे हैं उसमें कुछ एडिशनल बात जोड़ना है तो आप वहीं पे जोड़ दीजिए, ठीक है। अब इसमें एक और बात है, मैथ्स जो है ना, मैथ्स के लिए जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे ना उतना ज़्यादा आपका कॉन्फिडेंस भी आएगा, और मैथ्स अल्टीमेटली प्रैक्टिस की बात है। इसलिए मैथ्स के लिए ना आप previous year papers different branches के कर लीजिए। जैसे मैंने Chemical Engineering में था तो मैं Chemical Engineering के अलावा मैकेनिकल इंजीनियरिंग, सिविल इंजीनियरिंग, पीआई, इसके भी पूरे question previous year paper solve कर लिए थे। ऐसे एक इसका बुक था। तो इस तरह से डिफरेंट Coaching वाले ऐसे निकालते हैं कि आप देख लीजिए आपके जो इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स है, आपका सिलेबस आपके किस किस ब्रांच से मैच कर रहा है, उसके सारे क्वेश्चन कर लीजिए, तो बहुत प्रैक्टिस हो जाएगा। तो मैथ्स में तो आप एकदम कॉन्फिडेंट हो जाओगे, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है। अब इसके बाद एक जो थर्ड स्टेप करना है वो करना है टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना है। अब टेस्ट सीरीज आप कोई भी अच्छा Coaching इंस्टीट्यूट का कर सकते हैं, दो दो Coaching इंस्टीट्यूट का भी कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। पर टेस्ट सीरीज को करने में दो चीज़ है, एक करते समय क्या ध्यान रखना है और टेस्ट सीरीज के बाद क्या करना है उसके बारे में बात करते हैं। टेस्ट सीरीज करते समय ना आप टेस्ट सीरीज पेपर तभी दीजिए जिस टाइम पे आपका रियल एग्जाम है, मतलब रियल एग्जाम का जो स्लॉट है उसी टाइम पे टेस्ट सीरीज दीजिए और एग्जैक्टली रियल एग्जाम की तरह दीजिए। मतलब आप वही वर्चुअल कैलकुलेटर यूज कीजिए, उसी टाइमिंग पे दीजिए। तो इसमें क्या होगा ना, आपका बॉडी उसी तरह से डेवलप हो जाएगा रियल एग्जाम के लिए। तो ये एक बात। दूसरी बात, आप अपना स्ट्रेटजी भी डेवलप करते रहिए टेस्ट सीरीज में कि क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है, पहले इजी क्वेश्चन सॉल्व करना है, पहले वन मार्क्स को क्वेश्चन सॉल्व करना है या एप्टीट्यूड सॉल्व करना है, एक अपना स्ट्रेटजी बना लीजिए, ठीक है। तो ये तो पेपर देते समय, और टेस्ट सीरीज देने के बाद उसका एनालिसिस जरूर कीजिए। अगर टेस्ट सीरीज आप दे रहे हैं और एनालिसिस नहीं कर रहे तो पूरा फुल वेस्टेज ऑफ टाइम। आप एक टेस्ट सीरीज को तीन घंटा में दे रहे हैं तो आप उसको एनालिसिस करने में छः घंटा लगाइए कि आपका सिली मिस्टेक्स कहाँ कहाँ पे हो रहा है। आप अपने नोट्स में उसको नोट इट डाउन कर लीजिए कि अच्छा ये पॉइंट में मेरे से सिली मिस्टेक्स होता है, ताकि रिवीजन करते समय वो बात आपके दिमाग में रहे, ठीक है। तो कौन सा कंसेप्ट मेरे को मिस हो रहा है तो उसको फिर आप फर्दर यूट्यूब वीडियो से या फिर जहाँ से भी पढ़ना है पढ़ लीजिए, ठीक है। अब इसमें मेरा एक पॉइंट था जो मैं मुझे बोलना चाहिए था, मैं भूल गया था कि यूट्यूब वीडियो और ये सब वीडियो देखने में एक ही चीज़ बड़ा गड़बड़ है एन पी टी एल वीडियो में कि अगर आप ऑनलाइन देखते हो ना तो डिस्ट्रैक्शन होने के चांसेस बहुत हैं। तो इसलिए मैं तो क्या करता था कि मैं वीडियोस को डाउनलोड करके ऑफलाइन मोड में देखता था। अगर आप ऐसा कर सकते हैं तो बहुत अच्छा है। अगर वाईफाई जोन में है तो वाईफाई जोन से आउट हो जाइए, या फिर अगर आप ऐसा जोन पे अगर आप मोबाइल डेटा है तो मोबाइल डेटा ऑफ कर दीजिए, वीडियो को डाउनलोड करके देखिए, नहीं तो क्या अगर आप वेब सर्फिंग में फंस जाएंगे ना तो बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा। टाइम बहुत क्रिटिकल है, अभी जितना समय बचा है उसमें आपको GATE के लिए फुल्ली डेडिकेट होके करना है, ठीक है। अब टेस्ट सीरीज आप इस तरह से देते रहिए, लेंथ वाइज, सब्जेक्ट वाइज भी दीजिए, फुल लेंथ भी दीजिए। और अगर आपके पास अच्छे टेस्ट सीरीज अवेलेबल नहीं है, जिस अगर कोई इंजीनियरिंग बैकग्राउंड में जैसे केमिकल इंजीनियरिंग में नहीं है, तो उसमें आप क्या कीजिए कि GATE के ही previous year पेपर से 2015 से आगे का आप जब सब्जेक्ट वाइज कर रहे हैं तो छोड़ दीजिए, 2015 से 2022 या 2016 से 2022 तक के जो पेपर है उसको आप क्या कीजिए कि आप, अ, लास्ट में एज ए टेस्ट सीरीज दीजिए। तो इस तरह से आप GATE के रियल टेस्ट सीरीज ना देकर के, मतलब टेस्ट सीरीज अवेलेबल नहीं है Coaching का, तो रियल पेपर को ही एज ए टेस्ट सीरीज दे सकते हैं। तो इस तरह से आप प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। मेन बात अगर मुझे कोई पूछे कि आप सिर्फ एक टिप्स दोगे मुझे GATE प्रिपरेशन में अंडर 50 रैंक लाना है, तो मैं बोलूँगा previous year पेपर कर लो। कैसे करना है आप देखो, वो previous year पेपर अगर आप खुद से कर पा रहे हो तो बिना ये देखे सॉल्यू-, अ, सॉल्यूशन देखे, तो आपका रैंक कोई रोक नहीं पाएगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि ये आपको वीडियो प-, अ, पसंद आया होगा, और, अ, फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।